हेलो नमस्कार साथियों, हिंदी की सफलता सीरीज में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि हिंदी की सफलता सीरीज के अंतर्गत हम लोग S S C G D के प्रीवियस ईयर प्रश्नों को देख रहे हैं। तो चलिए आज की क्लास का पहला प्रश्न है, जिस पर आक्रमण ना किया गया हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। पहला ऑप्शन है आक्रांत, दूसरा ऑप्शन है आक्रमणशील, तीसरा ऑप्शन है अनाक्रांत, चौथा ऑप्शन है अनाधिकृत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री अनाक्रांत। जिस पर आक्रमण ना किया गया हो उसे हम क्या बोलते हैं? अनाक्रांत बोलते हैं। दूसरा प्रश्न आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द क्या होगा? सरकारी अधिकारियों का शासन, जिसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सरकार, दूसरा ऑप्शन है राजशाही, तीसरा ऑप्शन है शासन, चौथा ऑप्शन है नौकरशाही। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर नौकरशाही। सरकारी अधिकारियों का शासन शासन को हम क्या बोलते हैं? नौकरशाही। तीसरा प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से दिए गए वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। घोषणा की गई कि लोग अपने अपने हथियार माल खाने में जमा कर दें। तो देखिए इसमें आपको बताना है कि त्रुटि किस भाग में दी गई है, जिसमें पहला ऑप्शन है मैं जमा कर दें, दूसरा ऑप्शन है हथियार माल खाने, तीसरा ऑप्शन है घोषणा की गई, चौथा ऑप्शन है कि लोग अपने अपने। देखिए इसमें आपको पता है कि हथियार गलत लिखा है। हथियार में कैसा आता है? छोटा छोटी ई की मात्रा आती है था पर, ठीक है, हथियार ऐसा लिखा जाता है। तो ऑप्शन नंबर दूसरा क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा। बाकी सभी क्या है? ठीक है, ठीक है। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित वाक निम्नलिखित मुहावरे का सही अर्थ विकल्पों में से चुनिए। छाती पर कोदो दलना, तो पहला ऑप्शन है पीछे लगे रहना, दूसरा ऑप्शन है प्रतिशोधात्मक कष्ट पहुंचाना, तीसरा ऑप्शन है कुछ भी ध्यान न देना, चौथा ऑप्शन है लापरवाह होना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा प्रतिशोधात्मक कष्ट पहुंचाना। किसका अर्थ हो जाएगा? छाती पर को, कोदो दलना, इसके मुहावरे का अर्थ क्या है? प्रतिशोधात्मक कष्ट पहुंचाना। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समुद्र शब्द का पर्यायवाची शब्द है? तो आपको बताना है कि कौन से ऑप्शन में समुद्र का पर्यायवाची शब्द दिया गया है। तो पहला ऑप्शन है अंबर, दूसरा ऑप्शन है सागर, तीसरा ऑप्शन है बारिद, चौथा ऑप्शन है नीरज। तो देखिए इसमें नीरज किसका पर्यायवाची शब्द होता है? कमल का पर्यायवाची शब्द होता है। किसका? कमल का। बारिद किसका होता है? बादल का। सागर किसका होता है? समुद्र का हो जाएगा। अंबर किसका होता है? आकाश का, आकाश का। ठीक है, क्लियर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दूसरा सागर।
छठवां प्रश्न, दिए गए विकल्पों में से कौन सा शब्द निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित शब्द का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए इसमें आपको बताना है रेखांकित शब्द क्या है, इसमें समुद्र है। ठीक है, समुद्र पर सेतु का निर्माण करना उन्नत यांत्रिकी का परिणाम है। तो आपको बताना है कि कौन सा शब्द इसमें से समुद्र का पर्यायवाची शब्द नहीं दिया गया है। तो देखिए इसमें रवि किसका पर्यायवाची शब्द होता है? सूर्य का। बाकी पयोधि, रत्नाकर, अर्णव, ये तीनों किसके पर्यायवाची शब्द होते हैं? समुद्र के। और सवाल में कहा गया है, प्रश्न में कहा गया कि, कि समुद्र का पर्यायवाची नहीं होगा, तो कौन सा नहीं है इसमें? रवि। रवि किसका पर्यायवाची शब्द है? सूर्य का पर्यायवाची शब्द होता है। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक सभी को। सातवां प्रश्न है, शब्द विचार की दृष्टि से क्रिया विशेषण शब्द है। पहला ऑप्शन है सकर्मक, दूसरा ऑप्शन है अकर्मक, तीसरा ऑप्शन है अविकारी, चौथा ऑप्शन है विकारी। तो देखिए शब्द विचार की दृष्टि से क्रिया विशेषण शब्द तो कौन सा है बताइए? तो क्रिया विशेषण शब्द है इसमें अविकारी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अविकारी। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द क्या होगा? दांतों तले उंगली दबाना। तो पहला ऑप्शन है खुश रहना, खुश होना, दूसरा ऑप्शन है गरीब होना, आश्चर्य करना, भूख पेट होना। तो देखिए आप जब भी कुछ चीज़ से आश्चर्य हो जाते हैं तो अपने नाखून के मुंह से यानी दांतों से कतरने लगती हैं, तो उसको क्या बोलते हैं हम? दांतों तले उंगली दबाना। जब हम कोई आश्चर्यचकित हो जाते हैं तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आश्चर्य करना। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, आंवले के रस का उपयोग आपके लिए लाभकारी साबित होगा। उपयुक्त वाक्य में प्रयुक्त उपयोग शब्द का सही अर्थ क्या है? उपयोग का बताना है आपको, सही अर्थ क्या है। तो पहला ऑप्शन है धोना, दूसरा ऑप्शन है फायदेमंद, तीसरा ऑप्शन है पीना, चौथा ऑप्शन लाभकारी। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? पीना। उपयोग का सही अर्थ क्या है? पीना। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द चुनिए, अवसर के अनुसार बदल जाने वाला। जो अवसर के अनुसार यानी समय के अनुसार बदल जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? एक शब्द में बताना है आपको। पहला ऑप्शन है स्वार्थ स्वार्थनवेशी, दूसरा ऑप्शन है अवसरवादी, तीसरा ऑप्शन है फायदेमंद और चौथा ऑप्शन है अवश्यभावी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? अवसरवादी। जो अवसर के अनुसार बदल जाए उसे हम क्या बोलते हैं? अवसरवादी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर दूसरा आपका राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न है, तुम्हारे तो सांस में दम हो गया, इस वाक्य में सांस के स्थान पर उपयुक्त शब्द क्या होगा? पहला ऑप्शन है आंख, दूसरा ऑप्शन है सर, तीसरा ऑप्शन है नाक, चौथा ऑप्शन है मुंह। तो देखिए तुम्हारे तो नाक में दम हो गया, पहला तीसरा ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। हम बोलते नहीं तुम्हारे तो नाक में दम हो गया, ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा।
बारह प्रश्न, निम्नलिखित वाक्य के किस शब्द में अशुद्धि है? लोग रविवार को छुट्टी मनाते हैं। देखिए हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं रविवार को, क्योंकि हमारी छुट्टी होती है हम बहुत खुश होते हैं। रविवार कैसा लिखा जाता है? छोटी ई की मात्रा आती है वहाँ पर, तो रविवार ऐसा लिखा जाता है। तो रवि अशुद्धि किसमें हुई? इसमें रविवार में अशुद्धि हुई। ऑप्शन नंबर वन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न, निम्नलिखित विकल्पों में से किस एक वाक्य में अनर्थ शब्द के लिए उचित विलोम का प्रयोग हुआ है? तो आपको बताना है अनर्थ का विलोम शब्द का प्रयोग किस वाक्य में किया गया है। पहला ऑप्शन है वह बेहतर करता है, दूसरा ऑप्शन है सत्य की विजय होती है, तीसरा ऑप्शन है वह सुंदर है, चौथा ऑप्शन है वह अपराधी है। बताइए इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर। तो देखिए अनर्थ का का विलोम होता है यानी कोई काम नष्ट हो जाना, यानी किसी चीज को अपना, जैसे हम कोई लड़ाई युद्ध करते हैं तो उसमें हार जाते हैं, यानी अनर्थ हो गया, ठीक है। और जब हम सत्य की विजय यानी सत्य की विजय होती है तो उसे क्या बोलते हैं हम, इसका विलोम हो जाएगा। और हमें बताना था अनर्थ का विलोम शब्द तो क्या हो जाएगा, सत्य की विजय होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दूसरा आपका राइट आंसर हो जाएगा। अनर्थ यानी मान के चलो हार होता है, ठीक है। अनर्थ को अपन हार मान के चलती है, ठीक है, यहाँ पर हार, क्योंकि इसका विजय से संबंध किया गया है, सत्य की विजय होती है, ठीक है। चौदहवां प्रश्न, निम्नलिखित वाक्य में उचित विकल्प चुनकर शब्द बदलें। उसकी भाषा सरल और सुबोधपूर्ण होती है। पहला ऑप्शन है सरस सरस और सुबोधपूर्ण, दूसरा ऑप्शन है सहज और सुबोधक, तीसरा ऑप्शन है सरल और सुबोध, और चौथा ऑप्शन है सरल और सुबोध। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सरल और सुबोध। उसकी भाषा सरल और सुबोध होती है, ठीक है। आज की क्लास का लास्ट प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से किसमें गलत अपादान का प्रयोग किया गया? तो अपादान को हम कैसे पता लगाएं किसमें गलत किया गया? तो अपादान में क्या कहा था, से या किसी चीज से अलग होना, उसे हम बोलते हैं अपादान, ठीक है। अपादान कारक का प्रयोग उसमें होता है। तो वह मुझको अलग रहता है, वह मुझ मुझको अलग रहता है, पहला ऑप्शन दिया गया है। दूसरा ऑप्शन है मेरे हाथ से छड़ी टूट गई, यानी अलग हो गई, तो इसमें तो अपादान का प्रयोग किया गया है। तीसरा ऑप्शन है दूध से दही बनता है, दूध से ही दही बनता है, तो दूध से दही बन गया यानी अलग हो गया दूध, तो जेबलिया वाला भी अपना क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। वह लखनऊ से आ गया, लखनऊ से आ गया यानी लखनऊ छोड़कर वह घर आ गया, तो वह वहाँ से अलग हो गया, यानी अप, अप, अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन, वह मुझको अलग रख अलग रहता है, वह मुझसे अलग रहता होना चाहिए था यहाँ पर, वह मुझसे अलग रहता है, यहाँ पर को की जगह पर क्या आना चाहिए था, से आना चाहिए, वह मुझसे अलग रहता है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक सभी को? आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी? बढ़िया, शानदार। यदि आज की क्लास आप लोगों को पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें, जिससे आने वाली क्लास का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं कल की क्लास में। जय हिंद, जय भारत।